हाई एवरिवन वेल्कम पैक अगेंग तोडेवी आर गोईंग टो डिसकस अबाउट क्रेनियल नर्व्स और आइविल आइविल आइसो डिसकस्थ सम् ट्रिक्स टू लर्न क्रेनियल नर्व्स तो सबसे पहले हम लोकेशन की बात करते हैं मिल्ला वो कहां पर प्रेजन उती है तो एक्श्यल में हमारी नर्व्स 12 होती है जो हमारे हेडर रीजन को और हमारे फेसियल रीजन को में प्रीजन होती है और इसकी कहां पर है इसकी लोकेशन है cerebriform plate में और यह sensory होती है nature में मतलब जब हम cranial nerve से बात करेंगे तो हम three types की nerves की बात करेंगे sensory कौन सी है, motor कौन सी है और उनमें से mixed कौन सी है mixed मतलब sensory और motor दोनों functional sensory का मतलब यह है कि sense organ से वो हमारे stimulus को detect करके information को brain तक बुचाती है फिर brain हमारा motor nerves की help से वही information हमारे मतलब जो affective organ होती है जैसे muscles होगी या हमारी glands होगी वहाँ तक होचाता है तो motor का function होता है response शो करना और information receptor से जो sensory organs में present होती है वहाँ से brain तक लेके जाने का function होता है sensory cranial nerves का और जो तोनों तरह का function perform करती है उनको mixed हम बोलते हैं मतलब motor भी होंगी वह और sensory भी होंगी तो olfactory जो हमारी nerve है वो sensory है वो nose में present है olfactory का मतलब ही smell होता है तो इसका function smell करने का होता है secondary हमारे पास optic nerves होती है optic nerve हमारी optic foramen में present होती है यह हमें दिखी रहा optic foramen में present होती है और यह sensory nature की होती है और ये विजन में हेल्प करती है आई के अंदर प्रेजन होती है फिर हमारे पास थर्ड आती है जिसको हम ओक्यूलो मोटर बोलते है ओक्यूलो मोटर जो है वो हमारी कहां पर प्रेजन्ट होगी ओक्यूलो मोटर हमारी प्रेजन्ट होती है superior orbital fissure के अंदर present होती है जैसे हम यहाँ पर देखे superior orbital fissure के अंदर यह present है और यह क्या करती है यह motor nature की होती है और यह eye movement में help करती है उसके बाद fourth होती है trochlear trochlear जो है हमारी यहाँ पर देख सकते हैं trochlear जो हमारी nerve है यह यहाँ पर present है fourth nerve प्रोक्लियर मोटर नेचर के होती है सुपीरियर ओर्बिटल फिशर के अंदर प्रेजन है और हमारी ये आई मोमेंट में हेल्प करती है इसके बाद जो आती है वो ट्राइस मेनल होती है जो कि फिफ्थ है हम देख सकते हैं कि यहां पर प्रेजन और इसकी लोकेशन को हम सुपीरियर ओर्बिटल फिशर ही बोलते है और ये मिक्स होती है मतलब मोटर नेचर भी होता है सैंसरी भी होता है और फेशियल सेंसेंशन फेस्ट्पे जो भी हमें सैंसेंशन फील हो हीग है और Trismenial Nerve के दुरू हो रही है Abducens Abducens हमारी आती है Sixth Sixth Nerve जो Abducens Nerve है वो हमारी यहाँ पर present है और यहाँ पर present है ठीक है जो इसकी location superior orbital fishery है और यह motor nature के होती है और eye moment में help करती है फिर उसके बाद 8th Nerve आती है 8th Nerve जो हमारी होती है है हमारी Abducens के बाद हमारी आती है Facial Nerve 7th हमारी आती है Facial Nerve location यह रही हमारी इसकी यह 7th है और यहाँ पर भी 7th है मतलब कि यहाँ पर यह क्या करती है internal auditory कैनाल में present होती है motor और sensory दोनों होगी और facial expression में help करेगी ते बाद हमारी 8th होती है Westry Bulo Cochlear Sensory Nerve यह हमारी एर्थ यहां पर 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 है यह inter auditory कैनाल में present है sensory nature के hearing और balance में major role पर गरती है इसके बाद 9th आती है Glosso Pharyngeal Nerve यह हमें दिख रही है Glosso Pharyngeal Nerve यह jugular foramen में present होती है भी mixed है motor sensory दोनों है oral sensation में और oral taste में miserol play करती है फिर उसके बाद 10th आती है vagus nerve 10th हमारी vagus nerve है और वो हमारी कहां पर present होगी 10th हमारी present होती है jugular foramen में और यह vagus nerve का ही काम करती है और accessory nerves जो है हमारी accessory nerves जो कि हमारी 11th nerve होती है 11th nerve जो है accessory motor nerve वो यहां पर present है और इस location को हम बोलते है jugular foramen यह भी motor nature की होती है और shoulder elevation में और head turning में में रोल प्ले करती है उसके बाद हमारी 12th nerve आती है जो हमारी क्या होती है hypo glossal और यह motor nature की होती है और यह tongue movement में help करती है अब हम इनको learn करते हैं यहां पर एक trick है only one of the two athletes felt very good victorious and healthy यह trick मैंने use की है इनको learn करने के लिए जैसे only में O है तो olfactory one में O है मतलब optic यहां पर सी आएगा फिर उसके बाद हमारे पास O है O ocle motor दा है तो हमारी pro clear two है trisminal athlete है abducence felt है facial very है vestibular good है तो हमारी क्या है glossopharyngeal victorious है vagus and से accessory हो गया healthy से hypoglossal तो इस तरह से हम 12 nerves को learn कर सकते हैं only one of the two athletes felt very good victorious and healthy olfactory optic ocle motor pro clear trisminal abducence facial vestibular vagus accessory hypoglossal फिर इनकी location दी गई है olfactory cerebris cerebris foam हमारी plate के अंदर present है और sensory nature में है smell sorry smell करने में miserable play करती है अब यहाँ पे जो इनका sensory और motor nature है उसको learn करने के लिए भी यहाँ पे trick है trick क्या है some says some say marry some say marry money money but my brother says my brother says big big brain matter most mm आ जाएगा तो some say sensory आ गया say say sensory आ गया marry से motor आ गया money से m आ गया motor b से both आ गया mixed मतलब हमारी motor भी होगी sensory भी होगी फिर my माई से motor आ गया फिर b आ गया फिर mixed आ गयी sensory से s फिर यहाँ पे हमारे पास क्या था big brother sorry big brain big brain आ गया big हमारा फिर यहाँ पे क्या हो गया both mixed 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 फिर हमारा क्या आता है कि matter most matter से motor और most से motor जैसे मैंने यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है some says marry money but my brother says big brain matters most यहाँ पे हम देख सकते है some से some हमारी क्या है sensory olfactory आ गी say से sensory optic nerve आ गी M से M motor olfactory आ गी money से M trochlear motor आ गी B butt से both मतलब motor और sensory दोनों mixed rhizeminal आ गी my से M abducense brother से B both facial S से sensory vestibulocochlear big से both glossopharyngeal brain से B vagus M से motor accessory और most से M motor hypoglossal तो यह हमारी 12 nerves है इनकी location देगी है tricks देगी है hope it is valuable to you and it is helpful to you and मैंने previous year question paper solve किये थे TZT natural science DTSPK तो वहाँ पे nerve से question था that's why I made a video on this topic week